अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफ़ेट जानें शोपाल सिंग के एलान से सपा की धड़कने बढ़ी विले और गटवंदन आखिर क्या निकलेगा नतीजा शोपाल सिंग यादव ने प्रस्पा नेताओं से किया वादा सम्मान से समझोता ना करने की कही चाचा जीने बाद बतीजे अखलेश यादव से अलग होने के बाद चाचा शोपाल सिंग यादव के फिर से साथ आने के कयास लगाए जा रहे हैं कभी लगता है कि अब चाचा बतीजे एक होने वाले हैं तो कभी लगता है कि अब एक होने के उमीद तूट रही है लेकिन फिर कोई न कोई ऐसा संकेत या बयान सामने आता है जो दोनों के ही समर्थकों की धड़कने बढ़ा देता है और अब एक बार फिर सपा प्रस्पा के सियासी भविश को लेकर सवाल उठने लगे हैं चाचा शोपाल सिंग यादब के एक बयान ने सपा के समर्थकों के माते पर बल्ला दिया है वहीं प्रस्पा समर्थक भी काफी सक्रिय दिखाई दे रहे हैं अब तक कई मौकों पर भतीजे के साथ आने के संकेत खुद शोपाल सिंग यादब ने दिये थे और मिल बैट कर फैसला लेने की बात कही थी लेकिन अब एक बार फिर साथ आने के संकेत तो मिल रहे हैं लेकिन पेच गठबंदन या फिर विलय पर आकर अटक जाता है दरसल प्रगतिशीन समाजवादी पार्टी की प्रदेश कारिकारणी के एक दिवसी बैठब में शोपाल सिंग यादब ने साफ किया कि उनकी पार्टी का विलय समाजवादी पार्टी में नहीं होगा उन्होंने अपने नेताओं और कारिकरताओं को भरूसा दिलाया कि प्रस्पा का स्वतंत्र अस्तित तो बना रहेगा और किसी के सम्मान के साथ कोई समझोता नहीं होगा हाला कि उन्होंने ये संकेश जरूर दिये कि बीजेपी के खिलाब वो गटवंदन का हिस्सा बन सकते हैं इस बैठक में राज्य और केंदर सरकार की नीतियों पर भी तीखें हमले किये गए और साल 2022 के विदान सभा चुनाओ की तैयारी में जुटने का आववाहन किया गया प्रस्पा प्रदेश मुख्याले में कारिकारनी की बैठक शुपाल यादव की अध्यक्षता में शुरू हुई उन्होंने उत्तर प्रदेश विदान सभा के 2022 में होने वाले चुनाओ के लिए अभी से जुटने और प्रस्पा के प्रभावरी नेतक्तुवाली सरकार बनाने का आववाहन किया शुपाल सिंग यादव ने गैर वीजेपी दलों की एक जुटता का आववाहन किया साथ ये भी कहा कि प्रस्पा का स्वतंत्र अस्तित्यों बना रहेगा और पार्टी विले जैसे एकांग की विचार को एक सिरे से खारिच करती है उन्होंने पार्टी पदादिकारियों और कारिकरताओं को उनके सम्मान के साथ कोई न समझोता होने का मरूसा दिलवाया शोपाल यादव ने कहा कि भार्टी जनता पार्टी की सरकार ने गाओं, गरीव, किसान, पिछले दलित, व्यवसाई, मध्यम वर्ग और युवाओं को सिर्फ छला है सरकार, शिक्षा, सुरक्षा, सम्मान, रोजगार और इलाज उप्लब्ध करापाने में पूरी तरह से नकाम्याव रही बेटियों को सुरक्षा और न्याय न दे पाने की वज़ह से जनता में सरकार के खलाफ गुसा पनप रहा है शोपाल सिंग यादव के इस बयान के बाद पेच इस बात पर फस्ता है कि आखर सपा और प्रस्पा का सियासी भविश क्या होगा एक तरफ अखलेश यादव जो गटफंदन से ज़ादा विले के संकेत देते हैं दूसरी तरफ चाचा शोपाल सिंग यादव जो विले के पक्षुधर हैं ही नहीं ऐसे में अब समर्थक एक बार फिर बात आने वाले भविश्य पर टाल देते हैं और जो होगा अच्छा होगा की बात कहते हैं बिरुर पूर्ट मीडिया हल चल